A very good morning students. I am your social studies teacher Deepika ma'am. Chapter 7 The Natural Calamities. आज हम इस चैप्टर में अदर डिजास्टर के बारे में डिस्कस करेंगे। लास्ट क्लास में हम अर्थक्वेक और सुनामी के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आगे चैप्टर कंटिन्यू करते हैं। When large piece of earth or rock fall from high mountains towards a lower valley, it is called a landslide. जब अर्थ का या किसी चट्टान का, अर्थ या कोई चट्टान, कोई बड़ी चट्टान का एक लार्ज पीस, बड़ा टुकड़ा high mountain toward a lower valley, किसी ऊँचे पहाड़ से नीचे की तरफ खिसक के वो वैली की तरफ जाके गिरता है तो उसको क्या कहते हैं? लैंडस्लाइड। यानी कि चट्टान का खिसकना। जब पूरे के पूरे पहाड़ या चट्टान खिसक के नीचे गांव की तरफ, वैली की तरफ जाती है तो उसको बोलते हैं landslide. It can cause a great destruction of life and property. इसके कारण जो है बहुत बड़ी मात्रा में लाइफ और प्रॉपर्टी जो है वो बर्बाद हो जाती है, उनका विनाश हो जाता है। People and cattle are, are buried alive under the debris of broken houses and buildings. लोग और जानवर ये सभी जो है उसके अंदर दब के मर जाते हैं। घर और बिल्डिंग सब टूट जाते हैं। ब्रोकन मीन्स टूट जाना। साइक्लोन्स। साइक्लोन हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। Cyclone are violent storms with high winds and stormy seas. Cyclone जो है वो एक तूफानी हवाएं, उसमें बहुत तेज भयंकर तूफानी हवाएं होती है। हाई विंड्स, विंड्स होता है हवा, तेज हवा यानी कि बहुत ज़्यादा गति वाली, और स्टॉर्मी सीज, समुद्र में भी तूफान की तरह जो है वो लहरें हवाएं इतनी तेज होती हैं, उस कंडीशन को साइक्लोन कहते हैं। They occurs due to low pressure systems towards which winds travel at a great speed. इसकी वजह से लो प्रेशर सिस्टम जो जहाँ पर लो प्रेशर होता है उसकी तरफ ये हवाएं जो है वो ट्रेवल करती है एट अ ग्रेट स्पीड, बहुत तेज स्पीड के साथ।
They occur in coastal areas and cause a lot of damage. ये जो है कोस्टल एरिया की तरफ जाती है, तटीय एरिया की तरफ, समुद्र के किनारे जो एरिया है उसको बोलते हैं कोस्टल एरिया। तो वहाँ जाती है और वहाँ पर ये जो है बहुत ज़्यादा डैमेज करती है, यानी कि बहुत ज़्यादा बर्बादी करती है, बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। The coastal belt of India are prone to cyclones. जो इंडिया की कोस्टल बेल्ट है, आप सभी को पता है कि इंडिया जो है वो नीचे से एक ट्रायंगल शेप में है इस तरह से। तो जो ये इंडिया का ये पूरा जो कोस्टल एरिया है, ईस्टर्न, ये ईस्टर्न कोस्टल एरिया और ये वेस्ट कोस्टल एरिया, तो जो ये एरिया है इस एरिया में बहुत सारे साइक्लोन जो है वो आते हैं। They experience a great difference between temperature and pressure condition on land and sea. जब साइक्लोन आते हैं तो उस टाइम जो है ये अनुभव किया जाता है, एक्सपीरियंस किया जाता है कि जो लैंड एरिया है, भूमि वाला एरिया और जो बाकी का सी एरिया है, इन दोनों एरिया के बीच में जो टेम्परेचर यानी कि तापमान और जो प्रेशर है, एयर प्रेशर, जो एयर का दबाव है, उन दोनों की कंडीशन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। Fun to know, in India, Bharat में earthquakes have caused a lot of damage in Bhuj and Ahmedabad in Gujarat. Earthquake यानी कि भूकंप जो है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डैमेज होता है, बहुत ज़्यादा जो है चीज़ें बर्बाद हो जाती है, बहुत ज़्यादा विध्वंस होता है। वो कहाँ पर? भुज एंड अहमदाबाद में, ये दोनों ही गुजरात में है। Uttarakhand in the northern mountains, और उत्तराखंड में भी ये बहुत ज़्यादा वहाँ पर जो नॉर्थन माउंटेन एरिया है वहाँ पर भी काफ़ी अर्थक्वेक्स आते हैं। एपिडेमिक्स, एपिडेमिक्स मीन्स महामारी। जो महामारी होती है वो बहुत तेज़ी से एक दूसरे से लोगों में फैलती है। Mostly epidemics have their impact after the calamities. अधिकतर एपिडेमिक्स यानी कि जो महामारी है, अधिकतर महामारी उनका इम्पैक्ट हमें देखने को मिलता है after the calamities. Calamities means disaster. किसी भी डिजास्टर के बाद मोस्टली हमें जो एपिडेमिक है वो देखने को मिलती है। They occurs when disease spread on a very wide scale and cause a large number of deaths in a short span of time.
इसके कारण कई सारी बीमारियाँ जो है वो तेज़ी से लोगों में फैलती हैं। अ वेरी वाइड स्केल, बहुत बड़े स्तर पर। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा नंबर्स में जो लोगों की डेथ हो जाती है in a short span of time, थोड़े ही समय में लोग बहुत ज़्यादा नंबर्स में मर जाते हैं। जैसे कि आप आजकल सुन रहे हैं कि हर तरफ कोरोना फैला हुआ है, तो जो कोरोना है वो भी एक एपिडेमिक है। कोरोना जो है वो एक दूसरे के टच में आने से, अनहाइजीनिक रहने से इस तरह से फैलता है। तो ऐसे ही बहुत सारी बीमारियाँ जो है वो भी अनहाइजीनिक यानी कि गंदे रहने से, साफ सफाई ना करने से, इस वजह से फैलती है। तो इनको क्या बोलते हैं? एपिडेमिक। इसमें क्या होता है कि एक शॉर्ट टाइम में, बहुत कम समय में ये बीमारी एक लंबे स्केल पर यानी कि बहुत ज़्यादा लोगों में तुरंत फैलती है और लार्ज नंबर में लोग मर भी जाते हैं। इनमें कौन-कौन सी डिजीज़ आती हैं उनको देखते हैं। Disease like cholera, cholera means हैजा, मलेरिया, मलेरिया एक बुखार होता है, प्लेग, प्लेग मोस्टली चूहे के काटने से फैलता है, measles, chicken pox, gastroenteritis, spread due to unhygienic conditions, after floods, earthquakes etc. ये जो भी हमने अभी इन डिजीज़ के नाम देखें, ये डिजीज़ मोस्टली तब फैलती है, तब स्प्रेड होती है जब किसी क्लाइमिटीज़ यानी किसी डिजास्टर के बाद, जैसे कि फ्लड आई या अर्थक्वेक आया, उसके बाद जो है सब कुछ नष्ट हो जाता है, सब डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो उसकी वजह से हर तरफ जो है अनहाइजीनिक कंडीशन हो जाती है, यानी कि साफ़ सफाई नहीं होती, जिस वजह से ये बीमारियाँ, ये डिजीज़ फैलती हैं। तो जो ये कंडीशंस है, जो एपिडेमिक है या जो डिजास्टर्स हैं, इनसे हम कैसे फेस करें, इनको कैसे फेस करना चाहिए और जब हम इस प्रॉब्लम में फंस जाते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, इनके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। आज हमने थ्री टॉपिक्स कवर किए। फर्स्ट था साइक्लोन, सेकंड था एपिडेमिक और थर्ड था हमारा लैंडस्लाइड। ये तीन चीज़ें हमने आज कवर की। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इनके किस तरह से इन कंडीशंस को हमें फेस करना है और कैसे अपने आप को बचाना है, इस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you and have a nice day.